नमस्ते बच्चों, Ammu&You चैनल पर आप सबका प्यार भरा स्वागत। अम्मू हर बार की तरह एक अच्छी सुंदर शिक्षाप्रद कहानी लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हो गई है। मैं हूं अम्मू और आप सबको कहानी सुनाने आई हूं। पंचतंत्र कहानियों में से यह एक कहानी है, Jaadu ka Bartan. अब Jaadu ka Bartan, बर्तन जादू का, ये कैसे बताती हूं मैं अभी। एक गांव में एक गरीब किसान अपनी पत्नी के साथ रहता था। बहुत ही सदाचारी किसान था, मेहनती था, लेकिन बेचारे के पास बिल्कुल जमीन नहीं थी। इधर उधर दूसरों की जमीन पर वो काम करता और बड़ी मुश्किल से अपनी गुजर बसर करता। समय बीतता गया, उनके दो बच्चे हुए। दोनों बच्चों को और खुद अपने दोनों का पेट पालना उनके लिए बड़ा ही मुश्किल होता जा रहा था। इतने कम पैसे होते कि उसमें चारों भरपेट खा भी नहीं पाते, लेकिन उनका दिल बहुत बड़ा था। किसान की पत्नी इतनी उदार प्रकृति की थी कि इतना कम होने के बावजूद घर में आए हुए अतिथि को हमेशा खाना खिलाकर ही जाने देती। उसके लिए अतिथि देवो भवः, अर्थात अतिथि भगवान के समान था। तो क्या खाना खिलाती? कोई भी आता तो वो चावल की दलिया बनाती और उनको पेश करती और बोलती, इतना ही है हमारे पास, आप इसी से अपना पेट भर लीजिए। अतिथि भी खाकर इतने प्रेम को पाकर खुशी-खुशी चला जाता। एक दिन घूमता फिरता एक फकीर आ पहुंचा। फकीर कमजोर, थका हारा लग रहा था। उसने कहा, बहुत दिनों से भूखा हूं, बड़ी दूर से चलता हुआ आ रहा हूं, भूख और प्यास से मरा जा रहा हूं। आइए आइए फकीर बाबा, जरूर आइए, विश्राम करें, मैं आपके लिए कुछ खाने को लाती हूँ। उसका परिवार, किसान की पत्नी का परिवार खाने के लिए बैठे ही थे। दोनों बच्चे <clears throat> जरा जरा सी चावल लेकर बैठे थे, लेकिन किसान की पत्नी अंदर गई, उसी चावल से थोड़ा सा दलिया बनाया और लाकर फकीर बाबा को दिया और कहा, बाबा माफ करना, इसी से अपना पेट भर लीजिए, इससे अधिक तो है नहीं हमारे पास। फकीर बाबा ने वो दलिया खाया और उतनी ही कटोरी भर के दलिया खाने के बाद पेट पूरा भर गया। जितनी थकान थी चुटकियों में मिट गई। फकीर बाबा बड़ा प्रसन्न हुआ। उन्होंने कहा, बेटा आप इतने उदार दिल के हो तो कोई भी एक बर्तन ले आओ जो भी आपके घर में है, उस बर्तन को मैं जादुई बर्तन बना दूंगा। <clears throat> किसान और उसके पत्नी तो हैरान रह गए, जादुई बर्तन? लेकिन फकीर बाबा की बात टालनी नहीं चाहिए, तो वो अंदर गई किसान की पत्नी और मिट्टी का एक बर्तन लेकर आई जिसमें वो चावल पकाती थी। बाबा यही बर्तन है जिसमें कि हम अपना चावल पकाते हैं। बाबा ने वो हाथ में बर्तन लिया, आंख बंद कर कुछ मंत्र पढ़े। कुछ क्षणों तक मंत्र पढ़ने के बाद आंखें खोली और वो बर्तन उसने उस पत्नी के हाथ में दे दिया, किसान की पत्नी के हाथ में, और कहा, बेटा अब ये तुम्हारा जो मिट्टी का बर्तन है ना, जादू का हो गया है। तुम इसमें कुछ भी पकाओगी बहुत अधिक मात्रा में होगा और राजा के महल में जो पक रहा होगा वो सारा व्यंजन इसमें से निकलेगा। तुम्हें कभी भूख की महसूस ही नहीं होगी। ऐसा कहकर आशीर्वाद दिया किसान और उसकी पत्नी को, सदा सुखी रहो, सदा उदार रहो। और ऐसा बोल के वो वहां से फकीर बाबा चले गए। अब पत्नी को तो किसान की पत्नी और किसान दोनों को विश्वास नहीं हुआ, ऐसा कैसे जादुई बर्तन हो सकता है, चलो आजमाते हैं। किसान की पत्नी रसोई में गई और उसमें उसने थोड़ा सा चावल पकाया जो जरा सा बचा था, पकाया ढक्कन लगा के, फिर उसको लेके आई अंदर कमरे में और ढक्कन हटाया, चावल नहीं था। एक के बाद एक पकवान निकलने लगे और थालियों में सजने लगे नाना प्रकार के व्यंजन से। वहां पर चारों लोगों का खाना लग गया। हैरान स्तब्ध वो चारों जल्दी से खाना खाने बैठे और इतना स्वादिष्ट खाना।
पेट भर के खाया। तब से ये रोज का नियम हो गया। किसान की पत्नी चावल बनाती, लेकिन जब परोसने जाती उसमें से राजा के महल वाला खाना निकलता। अब उनके घर में जो भी अतिथि आते उनको वो वही व्यंजन परोसती, और परोस कर जब वो अतिथि हैरान रहते कि इतना खाना और इतने स्वादिष्ट व्यंजन, तो किसान हाथ जोड़कर कहता, भैया पेट भर के आप खा लीजिए, लेकिन इस खाने के बारे में मुझसे कोई प्रश्न मत करिएगा, मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। अतिथि अपना खाना खाते चले जाते। अब बाहर जाकर बातें होने लगी। जो अतिथि आते थे वो अतिथि बाहर जाकर बात करने लगी कि भाई ये किसान के घर में तो बड़ा ही अजीब माहौल है, छोटी सी कुटिया लगती है, झोपड़ी है, लेकिन क्या खाना खिलाते हैं, राजा का खाना भी मात खा जाए इसके आगे तो। इतना स्वादिष्ट और किस्म किस्म का खाना <clears throat> कैसे पता नहीं। उधर राजा के महल में अलग काम हो रहा था। रसोईया रोज हैरान, वो जितना खाना बनाता था, जिस तादाद में बनाता था रोज महल में सबके लिए, वो रोज बना रहा था। लेकिन अब हर दिन खाना पकने के बाद उसको वो हंडियों में खाना कम दिखने लगा। अब वो रसोईया परेशान कि हंडियों से खाना रोज का रोज जाता कहाँ है, कौन आता है और ये इतना सारा खाना लेके चला जाता है, ऐसा कैसे? कई दिनों परेशानी के बाद उसने राजा से ये बात बताई कि महाराज, रोज मैं जितना भी खाना बनाता हूं, बनाने के बाद परोसते समय वो खाना मुझे कम दिखता है, मुझे समझ ही नहीं आता ये ऐसा कैसे हो रहा है। राजा ने कहा, बड़ी अजीब समस्या बताई तुमने रसोइये, सोचने दो मुझे। और मंत्री को बुलाया। मंत्री से कहा, मंत्री, रसोईया हमको ये एक समस्या के बारे में बता रहा था, अब ये बात आप बताइए, अगर कोई खाना चुराने आएगा, वो केवल खाना चुराने आएगा? हर रोज महल में इतने बेशकीमती सामान है, हर तरफ महंगी महंगी चीजें हैं, चोर आएगा तो वो उठा के ले जाएगा ना, खाना लेने क्यों आएगा? और रोज और लेके जाएगा भी कैसे इतना सारा खाना? लेकिन रसोईया कह रहा है कि खाना कम होता है।
मुझे तो ये बात कुछ समझ में नहीं आ रही है। तब मंत्री ने कहा, राजन, कुछ उड़ती उड़ती बातें मुझे सुनने में आई हैं। गांव में लोग बात कर रहे हैं कि वहां पर गांव के बाहर एक छोटी झोपड़ी में एक गरीब किसान रहता है और वो और उसकी पत्नी अपने दोनों बच्चों के साथ वहां रहते हैं। बड़े ही उदार प्रकृति के लोग हैं। कभी भी उनके घर में कोई भी आने वाला खाली हाथ नहीं लौटता। अब जो भी आता है वो तो वहां राजसी भोजन करके जाता है। किसी को नहीं समझ में आ रहा है कि ये गरीब किसान हर रोज ऐसा राजसी पकवान कैसे खिलाता है। अब ये बात सुनी राजा ने तो कहा, अजीब तो बात लगती है, तो ऐसा करते हैं, चलो आप और हम पता करते हैं, हम दोनों जाते हैं और पता करके आते हैं कि आखिर माजरा क्या है, अपनी आंखों से देखकर आते हैं। भेष बदला राजा ने और मंत्री ने और दोनों चल पड़े। चलते चलते किसान की झोपड़ी पर आए, ठक ठकाया, अरे भाई, हम दो यात्री दूर गांव से आ रहे हैं, भूख से और थकान से बुरा हाल है, कुछ खाने को मिलेगा क्या? किसान ने दरवाजा खोला था, उसकी पत्नी पीछे खड़ी थी। आइए, जरूर आइए, आपका स्वागत है, यहाँ हर अतिथि का स्वागत है, और बैठिए, आपके लिए अभी मैं भोजन लाती हूँ। और ऐसा कहकर उसने उन दोनों के लिए खाना सजा दिया। अब राजा ने महल से निकलते समय एक काम किया था, वो रसोई गए थे और क्या-क्या पका था देखकर आए थे। <coughs> यहां पर आकर देखा कि जो जो महल में पका था वही का वही खाना उनके सामने किसान की पत्नी परोस रही है, बिल्कुल वही। गुस्से से आग बबूला हो गए, ये क्या मजाक बना के रखा है, ये तो सब राजा के महल का खाना है, ये तुम्हारे यहाँ कैसे आया? किसान बोला, अतिथि महाराज, प्रश्न मत पूछिए, जवाब नहीं दे पाएंगे हम, आप पेट भर के बस खा लीजिए, कुछ नहीं खाएंगे हम, पहले मुझे इसका जवाब चाहिए, ये खाना आपके यहाँ कैसे आया? तब गरीब किसान ने मजबूरी में पूरा किस्सा कह सुनाया और फकीर की बात बताई, जादू के बर्तन की बात बताई। महाराज को यकीन नहीं हुआ, ले आओ जादू का बर्तन, देखें कैसा बर्तन है। किसान की पत्नी गई और वो मिट्टी का बर्तन लेकर आ गई, लाकर सामने जमीन पे रख दिया।
राजा ने गुस्से में अपनी छड़ी से उस बर्तन को फटाक से तोड़ दिया और कहा, ये कौन सी बात होती है? ये जादू वादू कुछ नहीं है। हमारे महल का खाना यहाँ पर आ जाता है और महल में खाने की कमी होती है। आज से न रहेगा बर्तन, न आएगा वहां से खाना। ऐसा कहकर गुस्से में राजा और मंत्री निकल गए। किसान की पत्नी रोने लगी, बोले, फकीर बाबा ने हम लोगों को ये जादुई का बर्तन दिया था, महाराज तोड़कर चले गए, हम फिर से वही गरीब के गरीब हो गए, अब फिर हमारे बच्चे भूख से तड़पेंगे। लेकिन किसान क्या बोला, पत्नी रोती क्यों हो, हम तो थोड़े में ही खुश थे, पहले हमारे पास ये बर्तन जादुई नहीं था, जितना था उसी में हम खुश रहते थे, हम फिर से उसी चावल की दलिया खाकर अपना पेट भर लिया करेंगे, पहले जैसी जिंदगी जिएंगे। हमने ना ये जिंदगी मांगी थी, ये तो फकीर बाबा ने आकर दे दी थी, कोई बात नहीं, हम फिर से वैसे ही जिंदगी जी जिएंगे, तुम रो नहीं, कोई किसी का किस्मत नहीं बदल सकता। उधर राजा और मंत्री महल में वापस गए, सीधे रसोई रसोई में पहुंचे और बोले, खाना लगाओ, भूख से मैं मरा जा रहा हूं, इतनी दूर चल के गया हूं और आया हूं, अब मुझे जल्दी से खाना लगाओ। रसोईया खाना लगाने गया तो दंग, बोला, महाराज ये क्या? क्यों रसोईये, अब क्या हुआ? महाराज किसी बर्तन में कोई खाना नहीं, मैंने तो पूरा खाना बनाया था, आपने खुद अपनी आंखों से देखा था। अब आप जरा देखिए, जिस बर्तन का भी मैं ढक्कन हटा रहा हूं खाली है, एक दाना खाना नहीं। राजा हैरान, मंत्री हैरान, और राजा के पेट में तो चूहे कूद कूद के बिल्कुल धमा चौकड़ी मचा रहे। मंत्री दौड़ते हुए अपने घर गए, अपने घर में जो खाना बना था वही लाकर उन्होंने किसी तरह से राजा को दिया, जिससे राजा अपनी भूख शांत कर पाए। और देने के बाद राजा बोले मंत्री से, मंत्री हमें लगता है हमसे बड़ा अनर्थ हो गया है, तुरंत चलो वापस उसी किसान के घर। ऐसा बोलकर दोनों वापस किसान के घर आए। ठक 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 ठक, किसान ने दरवाजा खोला। जी महाराज, कुछ गलती हो गई फिर? नहीं भाई, गलती तो हमसे हुई है। महाराज ने किसान का हाथ पकड़ा और बोले, हमसे बड़ा भारी अनर्थ हुआ है।
तुम और तुम्हारी पत्नी इतने दयालु, इतने उदार प्रकृति के व्यक्ति कि जिसके पास कुछ नहीं वो भी अतिथि को अपना पेट काट कर खिलाने वाले व्यक्ति का को मैंने दुख पहुंचाया। मैंने गुस्से में आकर तुम्हारा जादुई बर्तन तोड़ दिया। आज से महल में जो भी खाना बनेगा, बनने के बाद ढेर सारा खाना हर रोज आपके घर में आएगा। आप वो खाना खाएंगे और आपके घर में आने वालों को भी खिलाएंगे। बिना एक दिन भी नागा के वहां से आपके लिए खाना आएगा। और ये रही जमीन, इस जमीन में आप खेती करिए, चैन से रहिए। कभी आपको किसी चीज की आवश्यकता हो निसंकोच मेरे पास आ जाइए। किसान बोला, महाराज अशेष दया आपकी, हमें खाना नहीं चाहिए, आपने हमें जमीन दे दी, उसी का उपकार मैं मनाता हूं, मैं उसमें मेहनत करूंगा और फसल उगाऊंगा, मुझे खाना नहीं चाहिए, हम सब इसी में संतुष्ट रहेंगे। नहीं किसान, ये तो मैं खुशी खुशी तुम्हें दे रहा हूं, आज से जो मैं खाऊंगा वही तुम और तुम्हारा परिवार भी खाएगा। ऐसा कहकर महाराज चले गए। महाराज और मंत्री के जाने के बाद से हर रोज राजा के सैनिक पूरा खाना सजाकर किसान के परिवार के लिए लाते और किसान अपनी खेत में मेहनत करता, फसल उगाता और पूरी जिंदगी बड़ी ही सुख, शांति और चैन से बिता दी। बच्चों, कहानी अच्छी लगी? देखा उदारता का फल कितना मीठा होता है। किसान और उसकी पत्नी कितने उदार थे, दूसरों के लिए सोचते थे और अपना पेट काट कर भी उनका पेट भरते थे, बदले में कभी कुछ नहीं मांगते थे। इसीलिए शायद ईश्वर ने फकीर बाबा का रूप बदल के उन दोनों का जीवन खुशियों से भर दिया था। राजा को भी अपनी गलती का एहसास हुआ कि दूसरों की उदारता का मूल्य देना चाहिए, परखना चाहिए और हमेशा उसका आदर करना चाहिए। राजा को अकल आ गई और सब राजी खुशी रहने लगे। उदारता बहुत बड़ा सद्गुण है। हमारे में, मन में हमेशा उदारता की नदियां बहनी चाहिए, दूसरों के लिए सोचना चाहिए। हर व्यक्ति अगर ऐसा करेगा तो सब तरफ संसार, ये दुनिया सुख शांति से भरा रहेगा।
तो बच्चों, आपको पता है, कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अपने फ्रेंड्स से, सबसे जिसको भी आप जानते हैं आप शेयर करिए। खुश रहिए, उदार बनिए और अम्मू की कहानी का इंतजार करिए। अम्मू को आपको कहानी सुनाना बहुत अच्छा लगता है। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते बच्चों।